नमस्कार दोस्तों आप सभी के स्वाकत है फिट इंडिया के अंदर मैं बगवत आज आपके सामने एक रोचक जानका रिलिए क्या हूं कि देख रहे हैं आप जैसे कि किस तरह से आप दिवार के उपर पैर उपर करके सोएंगे उसके क्या क्या बेनिफिट है वो सब आज के व कि तरफ पैर के उपर से नीचे की तरफ जो ग्रिविटी होगी और उसी ग्रिविटी की कारण ब्लड सेर्कुलेशन जो है वो फास जो है माइंड तक और पूरे हार्ड तक पहुंचता है और पूरे सरीर को जो है इसका फाइदा मिलता है तो ऐसा पैर की स्थति आप देख पैर की स्थति यह रहेगी वही इस्थति है और उससे क्या होता है यह ब्लड सर्कुलेशन यहां से जो है ग्रिविटी के असाब से नीचे की तरफ आएगा और फास्ट हो जाएगा और लोवर अब्डोमेनल जो है उसको जो है फास्ट यहां पर खून मिलेगा तो उसी की व होगी उसके साथ साथ में इस तरह से आप 20 मिनिट सोएंगे तो आपके जो पीट पतला करने का जो काम भी वह एक साइज से हो जाएगी तो इस तरह से आप आराम से लिटर हैं पांच-पांच मिनिट के चार स्टैप्स के अंदर आप इसको कर सकते हैं अगर तीसरा बेनिफि और आपको जो नीन जो है वह बहुत ही अच्छे आने लग जाती है क्योंकि ओर्गनिक जो टीशू जो होता है तो इस तरह से सोने से ओर्गनिक जो टीशू सोंगे उनको ऑक्सिजन जादा मिलगी और उससे वह सांत होते हैं तो यह भी एक बेनिफिट है जिन लोगों को नी जो है वह अच्छे हो जाती है तो दोस्तों जैसे कि आपने देख रहेंगी चौता बेनिफिट आपको यह मिलेगा जो लोग डिफ्रेशन के सिकार होते हैं उन लोगों को इस तरह से सोने से डिप्रेशन से वह बार आ सकते हैं माइन और नर्वस सिस्टम को जो ऑक्सिजन ज है बहुत जादा पेन होता है जब भी काम करने खड़े रहते हैं 20 मिनट 25 मिनट बीजी नहीं खड़े हो सकते हैं तो उनके लिए सबसे बड़ी एक्सेज है इस तरह से एक्सेज करने से जो यहां पे जो पेन होगा फुट पेन जो जिसको बोल दे हम वो पेन से आपको आजा जाता है कि बहुत ज़्यादा फुट पेन होता है तो उनके लिए सबसे ज़्यादा करेगर एक्सेज होगी सुरुआद के अंदर हो सकता है कि आपको तीन से चार दिन एक अटपटा सा जो अजीब सा जो महसूस हो ना लगेगा और लेकिन उसके बाद में जो है आपको तो उम्मिद करता हूँ दोस्तों आज की जानकरिया आप लोगों को पसंद आई होगी लेक्स अप वाली और इसको लाइक और सुस्क्राइब करें और आगे अपनों तक शेयर करें वो भी उसका लाब उठा सकेंगे थैंक्यू सो मच थैंक्यू निरंजना